एक मिनट रुक जाओ। नमस्कार भाई साथियों, कैसे हो? आज हम शुरुआत करेंगे रीट के लिए बाल विकास कि बाल विकास है क्या और शुरुआत कहां से होते हैं, इससे संबंधित कुछ एक क्वेश्चनों की शुरुआत आज हम अपने इस क्लास में करेंगे। शुरुआत करते हैं बाल विकास की कि बाल विकास की अपने देखें तो बाल विकास में अब आम देखें तो बाल विकास का कार्य जो शुरुआत होती है पेस्टालॉजी ने सत्रह सौ चौहत्तर में 1774 में शुरुआत इन्होंने की थी। और करते किस पे हैं ये प्रयोग? अपने ही बच्चे, कितने वर्ष के? साढ़े तीन साल के अपने ही बच्चे पर ये प्रयोग करते हैं। और बाल मनोविज्ञान का, बाल मनोविज्ञान का जनक इनको ही माना जाता है। बाल मनोविज्ञान का जनक भी पेस्टालॉजी को ही माना जाता है। कि बाल मनोविज्ञान की शुरुआत होती है सत्रह सौ चौहत्तर में, ये अपने बच्चे पर ही साढ़े तीन साल का जो बच्चा है उस पर ही प्रयोग करते हैं। इसी कारण इनको बाल मनोविज्ञान का जनक भी कहा गया है। करते क्या है ये कि अपने खुद के बच्चे पर अध्ययन शुरू करते हैं कि बचपन से लेकर अब तक उसमें क्या-क्या परिवर्तन आते हैं, कैसे कैसे वो खेलना शुरू करता है, कब कौन सी चीजें शुरुआत करता है। बाल विकास रीट में काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका। तो इसमें एक बात का विशेष ध्यान रखना कि काफी बार कुछ बच्चे पूछ लेते हैं कि सर इसमें ट्रिक कौन सी इस्तेमाल करें, बाल विकास को याद करने के लिए ट्रिक कौन सी। तो आप जितने भी इसके अभी अपने क्वेश्चन करेंगे इसमें खुद पर देखेंगे हम करके। आप सोच लिया करो जो प्रश्न पूछ रहा है वो मेरे पर ही पूछ रहा है, मेरे बारे में पूछ रहा है। उस आधार पर साइको के सत्तर से अस्सी परसेंट क्वेश्चन तो ऐसे आपके सही हो जाएंगे अगर आप इस थ्योरी के साथ चलते हो कि ये मेरे पे चल रहा है। तो बाल विकास जो है वो दो शब्दों से रहता है, एक तो वृद्धि और दूसरा विकास। कि बाल विकास में किस बातों को लेते हैं, वृद्धि और विकास को लेते हैं, और लगभग आम भाषा में दोनों शब्दों को एक ही समझा जाता है कि दोनों शब्दों को एक ही मान लेते हैं कि दोनों एक ही चीज है, पर ऐसा है नहीं, पर ऐसा है नहीं। वृद्धि तो क्या होती है, अपने शरीर में जो परिवर्तन होते हैं जिन्हें हम बाहरी रूप से देख सकें, हाइट का बढ़ना, बालों का बढ़ना, चेहरे का परिवर्तन होना, ठीक है, शरीर का फूलना बढ़ना, वो सारे वृद्धि होती है जो एक नियमित रूप से सभी बच्चों में, लड़के और लड़कियों में फर्क इतना रहता है कि अलग-अलग टाइम से शुरू होती है, लेकिन सभी में होती है। हाँ, वृद्धि का स्पीड अपने कह सकते हैं किसी के ज्यादा किसी के कम, लेकिन होती तभी है और किशोर अवस्था तक ही चलती है। लेकिन विकास जो है वो कब, विकास कब से शुरू हो जाता है? विकास शुरू हो जाता है गर्भावस्था से ही। बच्चे के जन्म से पहले ही उसका विकास शुरू हो जाता है और ता उम्र चलता है। तो आज के इसी टॉपिक पर हम बाल विकास से संबंधित कुछ एक प्रश्नोत्तरी करेंगे। शुरुआत करते हैं। पहला अपना क्वेश्चन है कि विकास का अर्थ क्या है, कि विकास कहते किसको हैं। देखो, पहला क्या कहता है कि अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप। अभिप्रेरणा, जो व्यक्ति में अभिप्रेरणा होगी और अनुभव, जो उसे जीवन में अनुभव होंगे, उनमें होने वाले परिवर्तनों को उत्तरोत्तर श्रृंखला। कि बच्चा जो है उसको अभिप्रेरणा मिली, फिर उसे किसी काम को करने के अनुभव आए, उन्हीं अनुभवों के दौरान उसके व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को विकास कहते हैं। एक ऑप्शन तो ये बन रहा है। दूसरा देखो कि परिपक्वता एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों को विकास कहते हैं। परिपक्वता, अब परिपक्व होने पर व्यक्ति, उसमें तो अनुभव पहले ही आ गए, तो विकास का तो सवाल ही पैदा नहीं होगा यहां पे। फिर देखो कि परिवर्तनों को उत्तरोत्तर श्रृंखला, कि परिवर्तनों में होने वाली उत्तरोत्तर श्रृंखला है कि जो परिवर्तन होंगे वो ही विकास है। फिर लास्ट कहता है कि अभिप्रेरणा के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों को उत्तरोत्तर श्रृंखला। कौन सा ऑप्शन सही रहेगा? ऑप्शन नंबर रहेगा एक सही। मैंने शुरुआत में ही कहा था कि आप इनको खुद पर डालकर देखो, अपने देखो, अपने कब शुरुआत होती है, अपनी बचपन में थे, अपना विकास हुआ, अपने शुरू में हाथ की उंगलियों से कोई पेन पकड़ते थे तो पूरा हाथ से पकड़ते थे, फिर धीरे धीरे हमने उसको एक दो उंगली से पकड़ना शुरू किया, फिर लिखने की शुरुआत की, तो वो क्या था, हमारा अनुभव था। उसी अनुभव के फलस्वरूप हमारा विकास हुआ। अभिप्रेरणा हमें घर वालों ने, हाँ हाँ कर लेगा बेटा, कर सकता है तू, तो वो थी ना कि ये। इसमें ऑप्शन रहेगा नंबर एक कि विकास का अर्थ क्या रहता है, अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप इन दोनों से साथ में मिलकर जो परिवर्तन हमारे अंदर आता है वही विकास कहलाता है। कि साधारण शब्दों में अगर अपने विकास की बात करते हैं कि जब बालक का जन्म होता है या जन्म होने की अवस्थाओं के बाद से लेकर मृत्यु तक उसका विकास निरंतर चलता रहता है। इससे अगला नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। इसमें कहता है कि बालक का विकास प्रभावित होता है। अब किसी भी बालक को, मान लो कोई बच्चा है, उसको अब छोड़ दें हम, स्कूल जाता नहीं, वो घर रहता है, घर में भी नहीं रहता, आवारा बच्चों के साथ घूमता है। आजकल टीवी में रोज न्यूज आती है कि वो गैंगस्टर बन गए बच्चे, उम्र कितनी, पंद्रह साल, सोलह साल, सत्रह साल के बच्चे, उन्होंने उनको मार दिया, ये हो गया, वो हो गया। तो वो किसके कारण? उनका वातावरण का माहौल। अभी कि बालक के विकास है जो, उसका जो विकास होना है उसको प्रभावित कौन कर रहा है? कि बालक के विकास को प्रभावित कौन कर रहा है? क्या वंश, वंशानुक्रम, क्या उसका वंश, उसके घर का माहौल, फिर वातावरण, क्या वातावरण प्रभावित करता है, या दोनों ही, वंशानुक्रम और वातावरण, क्या दोनों ही बच्चे के जीवन को प्रभाव करते हैं? हाँ भाई, दोनों ही करेंगे, दोनों ही करेंगे। अगर घर का वातावरण अच्छा नहीं है, बच्चे को माहौल अच्छा नहीं मिलेगा तो बच्चा बिगड़ेगा, नहीं पढ़ पाएगा। विद्यालय में चले जाओ, विद्यालय में हम गए, विद्यालय में हम गए तो विद्यालय में ना हमें अध्यापक मिले, ना हमें कोई व्यवस्था मिली स्कूल में, तो क्या बच्चा पढ़ पाएगा? पढ़ेगा? नहीं पढ़ेगा। तो उसको वातावरण नहीं मिला, घर वालों ने उसको विद्यालय में तो भेज दिया, लेकिन विद्यालय में उसे उचित वातावरण नहीं मिला, माहौल नहीं मिला, तो बच्चा नहीं पढ़ पाया। फिर वंश का क्या सीन रहता है? पुरानी कहावत बुजुर्गों से सुनते आ रहे हैं, चोर का बेटा चोर बनेगा, डाकू का बेटा डाकू बनेगा। तो वंश का भी बहुत फर्क रहता है कि बच्चे की शुरुआत पहला विद्यालय कौन है? परिवार है। बच्चे का पहला विद्यालय कौन था? परिवार था। और पहला शिक्षक माता थी बच्चे की। शुरुआत बच्चे की कहां से होती है? परिवार से होती है। बच्चे को शिक्षा शुरू की परिवार से ही मिलती है। जब उसका पहला विद्यालय ही परिवार था, पहली शिक्षिका माता थी, तो जो उसके वंश में चला आ रहा है उसका भी बच्चे पर प्रभाव पड़ता है।
सौ में से एक ही बच्चा है जिस पर वंश का प्रभाव ना पड़े, लेकिन हर हालत में पड़ता ही पड़ता है। तो विकास बालक के, किसी भी बालक के अगर उसको प्रभावित करेगा तो दोनों चीजें ही करेगी, वंशानुक्रम भी करेगा और वातावरण भी करेगा। कि बालक को अगर अच्छे से घर में माहौल नहीं मिलेगा, स्कूल में, विद्यालय में वातावरण उसको अच्छा नहीं मिलेगा, तो बच्चे का विकास संपूर्ण रूप से नहीं हो पाएगा। कुछ भी कर लेंगे लेकिन बच्चे का विकास अच्छे से नहीं हो पाएगा। समझ गए बात को? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला देखो भाई, बहुत जरूरी जरूरी है ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, और ध्यान यही रखना कि केवल जैसे पिछले क्वेश्चन ही था अपना, क्या कहता था कि प्रभाव किसका पड़ता है, खुद पे डाल के देख लो। अब तुम लोग तैयारी कर रहे हो, अगर घर के बाहर शोर हो रहा है, तुम्हारे घर के बाहर शोर हो रहा है खूब सारा, क्या तुम रूम में बैठ के पढ़ लोगे? नहीं पढ़ पाओगे। घर में अगर लड़ाई झगड़े का माहौल है तो उसका प्रभाव तुम पर भी पड़ेगा। तो इसको खुद पर डालो कि हाँ भाई, हम हमारा विकास कैसे होगा अच्छे से, हमें अच्छा वातावरण मिलेगा, पौष्टिक आहार मिलेगा, समय समय से हमें स्कूल में अच्छा ज्ञान मिलेगा, तभी हमारा अच्छे से विकास हो पाएगा। अगला क्वेश्चन इसमें देखेंगे कि अभिवृद्धि जो शब्द का प्रयोग किया जाता है, अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग किस लिए किया जाता है? ठीक है, शुरुआत भी हमने की थी, वृद्धि और विकास के दोनों शब्दों में तुम्हें फर्क बता दिया था कि मेन क्वेश्चन इसी से रिलेटिव आते हैं, अभिवृद्धि और विकास के टॉपिक में उलझाता है, और वही चीज तुम्हें बता दी कि अभी जोड़ दिया और वृद्धि वही है। ठीक है, देखो कि पहला कहता है कि बालक के सामाजिक विकास के लिए अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग, बालक अगर सामाजिक विकास उसका कैसा हो रहा है, समाज में उसका विकास कैसा है, बालक के मानसिक विकास कि उसका मानसिक रूप से विकास कैसे हो रहा है, और बालक के शारीरिक विकास के लिए कि बच्चे का शारीरिक रूप से विकास कैसे हो रहा है, फिर बालक के मानसिक व सामाजिक दोनों के लिए। तो ये दोनों तो कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि इन दोनों का सार यहां आ गया। रही बात ये, तो हमने विकास और अभिवृद्धि शुरुआत में ही तुम्हें बता दिया था कि अभिवृद्धि और विकास में फर्क क्या है। विकास तो उम्र भर चलता है और अभिवृद्धि क्या? शारीरिक रूप, बाहरी रूप जो हम देखते हैं शरीर का, वो ढांचा जिसमें बालों का बढ़ना, शरीर का बढ़ना, हाथ पैरों का बढ़ना, तो अभिवृद्धि किससे संबंधित होगी फिर? शारीरिक। किससे संबंधित होगी? शारीरिक से होगी कि शरीर का बढ़ना हमारा क्या कहलाएगा? अभिवृद्धि कहलाएगा। तो ऑप्शन हमारा कौन सा ठीक रहेगा? नंबर तीन। नंबर तीन की हमने क्या पढ़ा था कि विकास तो उम्र भर चलता है, अभिवृद्धि किससे? शारीरिक विकास से, कि शरीर में होने वाले परिवर्तन जो हमें दिखाई दे। परिवर्तन तो विकास में भी होंगे, परिवर्तन तो विकास में भी होंगे, लेकिन अभिवृद्धि वाले परिवर्तन हमें दिखाई देंगे और विकास वाले दिखाई नहीं देंगे। अभिवृद्धि एक समय के बाद रुक जाती है, विकास जन्म से लेकर मृत्यु तक चलता रहता है। इन बातों का इन्हीं चीजों में उलझाएगा, भाषा की लैंग्वेज में ही उलझाएगा। तो अभिवृद्धि किसमें है? शारीरिक में, बालक के शारीरिक विकास में। नंबर तीन रहेगा इसका आंसर कि अभिवृद्धि कहां होती है? बालक के शारीरिक विकास में। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, इसी से रिलेटिव रहेगा कि निम्न में से किसका अर्थ आकार का बढ़ना है। अब क्वेश्चन इसमें क्या था कि अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? किसके? शारीरिक विकास। तो अगला क्वेश्चन रिलेटिव उसी में उलझा रहा है, बस भाषा समझो इसकी, कहना क्या चाहता है ये, हमें कहां उलझा रहा है। देखो कि आकार का बढ़ना किससे है, अर्थ किससे लिया गया है? अभिवृद्धि से, विकास से, परिपक्वता से या उन्नयन से। अभिवृद्धि का तो अपना शरीर का बढ़ना और वो आ गया। विकास जो मानसिक विकास हो अपना, अपने को धीरे धीरे अभ्यास से जो आता है। फिर परिपक्व, एक परिपक्व व्यक्ति हो जाता है, बड़ा हो जाना, बिल्कुल समझदार। और उन्नयन एक नए सिरे से किसी काम को करने की शुरुआत या आगे बढ़ने का तरीका। तो हमारा क्या था कि आकार का बढ़ना, आकार हम पिछले क्वेश्चन में भी यही था, अभिवृद्धि। आकार हमारे शरीर का कौन बढ़ाती है? अभिवृद्धि, जिसमें हमने पढ़ा था कि हमारे शरीर का आकार बढ़ेगा, आकार बढ़ेगा, बालों का बढ़ना है, शरीर का बढ़ना है। तो इसी तरह के क्वेश्चन आएंगे जो आपको केवल उत्तर आप जानते हो, विकास और अभिवृद्धि में फर्क आपको पता है, लेकिन इनकी लैंग्वेज को समझने की कोशिश करनी है। साइकोलॉजी में यही सबसे अच्छा फंडा है। अगर आप प्रश्न की लैंग्वेज समझ गए उत्तर हो गया आपका सही। और लैंग्वेज में ही उलझ गए तो गड़बड़ हो जाएगी। जैसे पिछले क्वेश्चन में हम कहां उलझेंगे कि ये ऊपर तो दो सेम दे दिए, ये चौथा हो सकता है, ये दोनों का दे रहे हैं। कुछ एक महापुरुष ऐसे भी हैं जो कहते हैं भी जो प्रश्न ज्यादा बड़ा होता है ना, जो प्रश्न का उत्तर ज्यादा बड़ा लिखा होता है, अक्षर गिन लिया करो वो ही उत्तर होता है। ऐसा कोई लॉजिक नहीं होता। लॉजिक अगर इसमें लगाना है तो एक ही हम लगा सकते हैं कि खुद को सोच लिया करो कि ये मेरे बारे में। अब कहता है कि आकार का बढ़ना, अब खुद के बारे में भाई आकार मेरा बढ़ेगा तो मेरे में क्या होगा? विकास होगा? नहीं होगी। परिव्यक्ता होगी? नहीं होगा। उन्नयन होगा? नहीं होगा। तो क्या होगा? अभिवृद्धि होगी। तो ये इसका रहेगा एक नंबर अभिवृद्धि। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि विकास एवं वृद्धि है, विकास एवं वृद्धि है। अब क्या है कि एक दूसरे के विरोधी है। विकास हमने शुरुआत में पढ़ लिया था कि विकास क्या है, एक मानसिक प्रक्रिया है, और वृद्धि आकार का बढ़ाना है, जो हमारे शरीर का आकार बढ़ाएगी। तो क्या है, एक दूसरे के विरोधी है। विरोधी तो हो ही नहीं सकते भाई, विरोधी होंगे तो फिर दोनों साथ साथ क्यों चलेंगे? एक दूसरे के पूरक, हाँ ये हो सकता है भाई, पूरक तो हो सकते हैं। एक दूसरे के समान नहीं, समान नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि विकास तो उम्र भर चलता है और ये एक समय के बाद रुक जाएगा, आगे नहीं बढ़ेगा, आगे नहीं बढ़ेगी वृद्धि, विकास बढ़ता जाएगा। तो एक दूसरे के समान भी नहीं है, इनमें से कोई नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। तो क्या रहेगा ऑप्शन? एक दूसरे के पूरक है। विकास और वृद्धि क्या है? एक दूसरे के पूरक हैं। समझ गए? अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगले में आ जाता है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। इन क्वेश्चनों का ध्यान रखना। इनमें क्या रहता है कि हम पढ़ लेते हैं कि निम्न में से सही नहीं पूछा है और हम जल्दी में क्या पढ़ लेते हैं कि सही है। अच्छा, निम्न कथनों में से बताना है। पेपर के टाइम हम क्या करते हैं, जल्दी जल्दी में भाई टाइम थोड़ा है, टाइम कम है, टाइम कम है, फटाफट करने हैं, तो हम अच्छा निम्न में से कथन, अच्छा कथनों के बारे में बताना है, तो हम सही सही देख लेते हैं, ये सही है, ये सही, हाँ ये ठीक है। पूरा प्रश्न पढ़ना है, यहां मात नहीं खानी है, ठीक है। तो सही नहीं पूछ रहा है तो देखो कि वृद्धि एवं विकास पर्यायवाची शब्द है, एक दूसरे के क्या उल्टे हैं, पर्यायवाची उल्टा होता है, ठीक है। क्या वृद्धि में मात्रात्मक परिवर्तन निहित है? हाँ भाई, परिवर्तन तो होता है वृद्धि में, वृद्धि में परिवर्तन तो होएगा ही, अपने शरीर के आकार में परिवर्तन होता है। इतने से बलूकड़े से पैदा हुए थे छोटे से, और आज इतने इतने हुए पड़े हैं, पांच पांच छह छह फुट के, तो परिवर्तन तो होता ही है, होता है भाई। वृद्धि जीवन पर्यंत नहीं होती, होती है, हाइट बढ़ती रहती है क्या हर साल?
हाँ गुरुजी हमारी तो सारी उम्र ही बढ़ता है, नहीं बढ़ती, तो देना क्या है? सही नहीं है। फिर वृद्धि के साथ विकास भी होता है, वृद्धि के साथ विकास भी होता है, ना जी ना। तो अब कौन सा रहेगा भाई, सोचो। अरे भाई वृद्धि के साथ विकास तो होएगा ही, वृद्धि के साथ विकास भी होता है, होएगा ही विकास तो। जैसे जैसे बढ़ते हैं वैसे वैसे हम मानसिक रूप से भी तो सही होते जाते हैं, समझ भी हमारी बढ़ती जाती है, बढ़ती है कि नहीं बढ़ती? जैसे साइकिल चलाना सीखते हैं तो वृद्धि के साथ साइकिल चलाना सीख ली, विकास हो गया, पहली बार गिरे, दूसरी बार गिरे, तीसरी बार नहीं गिरेंगे, कंट्रोल करना सीख लिया, तो वृद्धि के साथ विकास भी होता है। वृद्धि जीवन पर्यंत नहीं चलती है। फिर वृद्धि का मात्रात्मक परिवर्तन निहित है, ये नहीं होएगा, ये दोनों पर्यायवाची नहीं है, उल्टे नहीं है, दोनों उल्टे नहीं है, एक दूसरे के साथ साथ ही बढ़ते हैं, दोनों साथ साथ ही बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, अगले में आ जाता है कि कौन सा सूत्र सही है, कि कौन सा सूत्र सही है। देखो भाई, परिपक्वता वक्ता अधिगम बराबर विकास, ठीक है, परिपक्वता अधिगम विकास, परिपक्वता विकास फिर अधिगम, विकास अधिगम फिर परिपक्वता। बताओ भाई सूत्र कौन सा सही है? कि ये जब होगा, परिपक्वता जब अपने अंदर आ जाएगी, कैसे? वही उदाहरण दोबारा से बता देता हूं, कौन सी जी? अरे साइकिल वाली, साइकिल चलाना सीखते हो, शुरू में गिरते हो, जब पूरे ट्रेंड हो जाते हो, एकदम साइकिल चलाना अच्छे से सीख ली, ट्रेंड हो गए, तो क्या हो गया? अधिगम हुआ कि नहीं हुआ? सीख लिया, अधिगम सीख लिया तो क्या, क्या होगा? फिर ही विकास होगा। चाय बनाना सीखी, पहले दिन सही नहीं बनी, दूसरे दिन नहीं बनी, फिर क्या हो गया? अधिगम से सीख ली चाय बनानी, बार बार कोशिश की, तो वो क्या हो गया? विकास हो गया। समझ गए कि एक नंबर सही रहेगा, एक नंबर सही रहेगा कि ये प्लस में चलते हैं। पहले हम किसी काम को करना सीखते हैं, फिर उसको करते जाते हैं, करते जाते हैं, फिर जाकर हम उसमें एकदम अच्छे से हमारा उस क्षेत्र में विकास हो जाता है। जैसे शुरुआत में हमने ए, आ, ई ये सीखे थे, फिर इनसे जोड़कर शब्द बनाया था र आम, तो क्या हुआ, धीरे धीरे सीखे थे। तो सूत्र कौन सा रहेगा, परिव्यक्ता प्लस अधिगम ही विकास होता है। एक नंबर इसका सही रहेगा। समझ गए बात को। लेकिन अपने जो एक वैज्ञानिक हुए हैं वुडवर्थ जी, वुडवर्थ जी ने अपना एक अलग ही नियम दे दिया। वो क्या कहते हैं कि विकास किसके बराबर है, विकास किसके बराबर दे दिया उन्होंने, विकास का इन्होंने एक नया ही नियम दे दिया कि विकास है वंशाक्रम, वंश का आधारित है किसके साथ, वातावरण के साथ। वंश का किसके साथ है, वातावरण से संबंध है। वंश का किससे संबंध दिखा दिया, वातावरण से। बराबर क्या बताया है, विकास बताया है। किसने, वुडवर्थ ने। मेन नियम तो है ये, अगर नाम डालकर पूछ ले कि वुडवर्थ के अनुसार विकास का नियम कौन सा रहेगा, तो वंशाक्रम प्लस या सॉरी प्लस नहीं आएगा भाई, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करते हैं वो, मल्टीप्लाई वातावरण, फिर क्या होगा, विकास होगा। ये कौन कहते हैं, वुडवर्थ जी कहते हैं अपने। विकास का वैसे सूत्र तो रहेगा परिव्यक्ता प्लस अधिगम बराबर विकास, लेकिन वुडवर्थ जी ने नया ही नियम दे दिया कि वंशाक्रम, वंश का, उसके परिवार का प्लस वातावरण, मल्टीप्लाई वातावरण बराबर क्या होगा, विकास होगा। ठीक है, समझ गए। अगला देखो भाई, अगले क्वेश्चन में क्या कहते हैं कि निम्न में से वृद्धि एवं विकास के बारे में कौन सा कथन सत्य है। एक क्वेश्चन छूट गया क्या बीच में, सात। अच्छा, कि निम्न में से वृद्धि एवं विकास के बारे में कौन सा कथन सत्य है। इसको आठ नंबर देना था अभी, पिछला सात था अपना। कि निम्न में से वृद्धि एवं विकास के लिए कौन सा कथ्य सत्य है कि वृद्धि है मनोवैज्ञानिक है और विकास भौतिक है। वृद्धि जो है मनोवैज्ञानिक है लेकिन विकास क्या है, भौतिक। दूसरा क्या कहता है कि वृद्धि तथा विकास दोनों ही भौतिक है, वृद्धि और विकास दोनों ही भौतिक है। तीसरे में क्या कहता है कि वृद्धि तथा विकास दोनों मनोवैज्ञानिक है, वृद्धि और विकास दोनों मनोवैज्ञानिक है। लास्ट में क्या कहता है कि वृद्धि भौतिक है जबकि विकास मनोविज्ञानी है। सोचो भाई, कि कह रहा है कि वृद्धि जो अपना भार भूर बढ़ना है वो क्या मनोवैज्ञानिक है? मनोविज्ञान का कोई असर पड़ता है हमारे? अगर हमारा शरीर बढ़ रहा है घट रहा है, नहीं पड़ेगा। विकास भौतिक थोड़ी है, ये तो उल्टा हो गया, तो पहला नहीं होगा। दूसरे में देखो कि वृद्धि तथा विकास दोनों क्या भौतिक है? दोनों एक थोड़ी हो सकते हैं, दोनों तो उल्ट है। वृद्धि शारीरिक है, विकास मानसिक है, ये भी नहीं होगा। जो जो परिभाषाएं जो हमने याद की है उसी से संबंधित थोड़ा सा सोचोगे सही हो जाएगा कि वृद्धि तथा विकास दोनों मनोवैज्ञानिक है। नहीं भाई, जब दोनों भौतिक नहीं हो सकते तो दोनों मनोवैज्ञानिक कैसे हो सकते हैं? तो गुरुजी तो क्या रह गए अपने लास्ट कि वृद्धि तो भौतिक है जो हमें दिख रही है, और विकास क्या है? मनोवैज्ञानिक है, जो हम अपने केवल किससे, व्यवहार से ही हमारे पता चलता है कि हमारा विकास कितना के हुआ है। हमारे विकास के बारे में कौन बताएगा? हमारा व्यवहार ही बताएगा। जैसा हमारा व्यवहार होगा तो ये मनोवैज्ञानिक है कि बुद्धि और विकास के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो नंबर चार कि बुद्धि भौतिक है जबकि विकास क्या है? एक मनोवैज्ञानिक पहलू है। समझ आई? अगला क्वेश्चन देखेंगे भाई, इसी सीरीज में आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से वृद्धि एवं विकास के कौन से आयाम एक दूसरे से जुड़े हैं। अब ये चीज भी हम मानते हैं कि दोनों सेम है, मान रहे हैं। वृद्धि और विकास में हल्का फुल्का अंतर है। क्या है कि वृद्धि दिखाई देती है, होते दोनों साथ साथ है, फर्क इतना ही है कि वृद्धि दिखाई देती है, विकास दिखाई नहीं देता, उसका व्यवहार से पता लगता है कि कैसे व्यवहार कर रहे हैं। तो इनके एक दूसरों को जोड़ने के लिए शारीरिक कारक, क्या शारीरिक कारक का रोल रहेगा? गुरुजी लग तो रहा भी रहेगा। क्या बौद्धिक, क्या सामाजिक, क्या संवेगात्मक, क्या नैतिक? अब शारीरिक में तो आ जाता है शरीर की बनावट, ठीक है। फिर बौद्धिक, उसकी मानसिक स्तर, मानसिक स्तर उसका कैसा है, मानसिक स्तर उसका कैसा है। फिर सामाजिक की समाज में उसका व्यवहार कैसा है, समाज का व्यवहार आ गया। फिर संवेगात्मक, उसकी भावना कैसी है, फिर नैतिक उसका लोगों के साथ व्यवहार की वो दूसरों के काम आता है या नहीं आता है, नैतिक आदमी है कि नहीं है। तो कहता क्या है कि क्या वृद्धि और विकास में कौन से आयाम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं? क्या ये पांचों चीजें, ये पांचों जो पांचों बताए हैं, शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, संवेगात्मक और नैतिक चीजें, क्या एक दूसरे से जुड़े हुए हैं? यार लग तो रहा है। ऑप्शन में क्या क्या कहता है कि एक दो तीन, एक शारीरिक, दूसरा बौद्धिक और तीसरा कह रहा है सामाजिक, ये तीनों हो सकते हैं। तो यार ये भी हो सकता है। तो इसमें ये पांचों रहेंगे बालकों, इनके पांचों का कुछ ना कुछ रोल रहता है। कैसे कि शारीरिक भी अगर व्यक्ति बनावट अच्छे से होएगी तभी तो शरीर अगर अच्छा है तो उसका विकास भी अच्छा होएगा, वृद्धि अच्छी हुई है। बौद्धिक स्तर अगर अच्छा है तो बोलने का तरीका, मानसिक स्तर अच्छा रहेगा। फिर समाज में अगर उसका व्यवहार अच्छा है तो लोगों से और भी सम्मान मिलेगा। संवेगात्मक, संवेगों पर अगर उसका समाज में कंट्रोल है तो उसकी अच्छी इज्जत भी बनेगी, और नैतिक है तो उसका तो कहना ही क्या। तो इसका ऑप्शन में क्या है, ये पांचों की पांचों चीजें ही वृद्धि और विकास के आयाम को एक दूसरे से जोड़ती है। समझ गए? आगे बढ़ो, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। अगले में क्या कहता है कि बालक के विकास की प्रकृति के संबंध में कौन सा कथन उपयुक्त है? कि बालक के विकास में कौन सा कथन उपयुक्त है? अब इसमें उपयुक्त के बारे में पूछ रहा है कि बालक का जो विकास है उपयुक्त, सही, ठीक है। तो कहता है कि सभी बालकों का विकास समान दर गति से होता है। क्या सारे बालक का जो विकास है एक जैसा होता है? क्या पता जी। विकास के विभिन्न पक्ष पृथक पृथक होते हैं, अलग अलग होते हैं। विभिन्न पक्ष पूछ रहा है, विभिन्न पक्ष, ध्यान देना, एक एक शब्द में अर्थ बदल जाता है। फिर विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर चलता है, विशिष्ट से सामान्य की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर। फिर विकास अनुवांशिक और वातावरण की अंतरक्रिया का परिणाम है। विकास अनुवांशिक और वातावरण की अनुक्रिया का परिणाम है। कुछ आया समझ? नहीं आया? अभी समझा देते हैं। अब ये देखो कि सभी बालकों में विकास समान दर से, एक जैसा विकास थोड़ी होता है, सभी की बुद्धि एक जैसी होती है, सारों के नंबर एक जैसे ही आते हैं।
ना, तो ये तो हो गया गत गलत। गति एक जैसी थोड़ी होएगी, कोई जल्दी सीखता है, कोई बच्चा धीरे अध्ययन करता है, कोई किसी बात को बहुत जल्दी समझ जाता है, तो गति अलग अलग है। फिर विकास के विभिन्न पक्ष पृथक पृथक। अब पक्ष पूछ रहा है, पक्ष आ गया तो पक्ष में क्या पूछ रहा है कि सारे के सारे बच्चे पेन पकड़ना सीखेंगे तो पहले मुट्ठी में लेना, फिर धीरे धीरे तीन उंगलियों में लेना, फिर चार में, अंत में आकर एक, ये सब में पृथक पृथक अलग अलग थोड़ी होते हैं। सारे बच्चे एक से ही होते हैं। जन्म होता है, जन्म के बाद पहले बैठना सीखते हैं, फिर चलना सीखते हैं, फिर दौड़ना सीखते हैं। ये सारों के एक साथ ही है, तो ये पृथक पृथक नहीं है। तो ये भी क्योंकि ये सारों के साथ एक जैसा ही होता है। हमने पहले चलना सीख, बैठना सीखे, जन्म हुआ, बैठने के बाद चलना सीखे, फिर दौड़ना सीखे। पक्ष पक्ष नहीं है, पृथक पृथक अलग अलग नहीं है, एक समान है। फिर कहता है कि विकास जो विशिष्ट से सामान्य की ओर, हमने कोई चीज सीखी, जैसे पहले दौड़ना तो नहीं सीख गए, दौड़ने के बाद तो हमने चलना नहीं सीखा, फिर बैठना नहीं सीखा, फिर खड़े होना नहीं सीखा। तो ये भी किस विकास क्या है, उल्टा है, सामान्य से विशिष्ट चलता है। विकास सामान्य से कहां चलता है, विशिष्ट की ओर चलता है, न कि उल्टा नहीं चलता है। ये तो गलत है। पहले बच्चा सामान्य क्रियाएं सीखता है, फिर उनको और अच्छे से करना सीखता है। तो लास्ट हमारा उत्तर रहेगा सही कि विकास अनुवांशिक और वातावरण की अंतक्रिया का परिणाम है। अनुवांशिक जो हमारे अंदर गुण है और जो हमें वातावरण मिलेगा, जो हमें अगर हमें पढ़ाई का वातावरण मिलेगा तो हम पढ़ेंगे, खेल का वातावरण मिलेगा तो हम ज्यादा खेल की तरफ रुचि रखेंगे, लड़ाई का माहौल मिलेगा तो हम ज्यादा लड़ाई की तरफ भागेंगे, गुस्सेल माहौल मिलेगा तो हमें गुस्सा अधिक आएगा। तो माहौल और अनुवांशिक और वातावरण का ही परिणाम रहेगा। समझ गए? अगला क्वेश्चन देखो। अगले में क्या कहता है कि मानव विकास का संबंध में कौन सा कथन गलत है? कथन क्या कह रहा है? गलत है कि मानव विकास के संबंध में कौन सा कथन गलत है? रेखीय, पूर्वानुमान, निरंतर, सामान्य से विशिष्ट की ओर। सोचो भाई, नीचे से शुरुआत करते हैं। ये हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा था कि जो भी काम होता है हम सामान्य से विशिष्ट की ओर चलते हैं, ना कि विशिष्ट से सामान्य की ओर। कि हमने चलना दौड़ना सीखा, उल्टा नहीं हुआ। साइकिल पहले धीरे धीरे चलानी सीखी, गिरे पड़े, फिर अच्छे से चलाने लग गए, विशिष्ट हो गए, उसमें एकदम कलाकार बन गए, स्टंट दिखाने लग गए। ठीक है। फिर निरंतर, हाँ विकास, मानव विकास निरंतर चलता है, जन्म से लेकर जन्म से या गर्भावस्था से लेकर मृत्यु तक ही क्या चलता है, विकास चलता है। पूर्वानुमान, हाँ हम लगा सकते हैं किसी बच्चे के बारे में, पढ़ रहा है उसके मानसिक बुद्धि देखकर हम लगा सकते हैं कि हाँ इसका ये होगा, ये ये बन सकता है, लेकिन रेखीय नहीं होगा। ये रहेगा इसका ऑप्शन सही कि हम एक सीधी रेखा में नहीं चला सकते मानव विकास को, इसमें उतार चढ़ाव आ भी सकते हैं। समझ गए? तो संबंध में कौन सा कथन गलत है? रेखीय गलत है, पूर्वानुमान्य है, निरंतर है, सामान्य से विशिष्ट की ओर, ये तो हमें पता ही है। समझे? नेक्स्ट क्वेश्चन हम इसमें देखेंगे। अगला देखो भाई कि अध्यापक के व्यक्तित्व के विकास में बाधक तत्व कौन सा है। अब पूछ रहा है अध्यापक के बारे में, ना कि बच्चों के बारे में। अध्यापक के बारे में पूछ रहा है कि अध्यापक के व्यक्तित्व में के विकास में बाधक तत्व कौन सा है। तो एक तो सामाजिक प्रवेश का ज्ञान, सामाजिक प्रवेश का ज्ञान, समाज के बारे में अगर अध्यापक को जानकारी होगी तो वो कहीं मात खाएगा। अगर मान लो किसी बच्चे को कुछ डांट दे, उसके घर वाले आ जाए और वो स्कूल में संभाल ले उसको, सामाजिक बोलचाल अच्छे से है, ठीक है, तरीका है, तो वो संभाल लेगा, तो परिवेश का ज्ञान होगा, तो अध्यापक के लिए बाधक तत्व नहीं होगा, उसकी शिक्षा में कहीं रुकावट पैदा नहीं करेगा। तो ये तो ठीक है भी। सांस्कृतिक ज्ञान कि जिस स्टेट में रह रहा है वहां की संस्कृति के बारे में अध्यापक को ज्ञान है तो वो अच्छा, बहुत अच्छी बात है भाई, ये तो बड़ा मिलनसार अध्यापक है, सब कुछ जानता है हमारे धर्म के बारे में, हमारे परिवार के बारे में, अच्छी बात है। उच्च मानसिक क्षमता, हाँ बहुत अच्छी बात है, ऊंची सोच रख रहा है अध्यापक है, ये नहीं सोचता भी ये गरीब का बच्चा है, ये अमीर का बच्चा है, ये ये कम पढ़ता है, ये ज्यादा पढ़ता है, ऐसे कुछ नहीं कर रहा। हाँ जो है वो है, ऊंची सोच रखो। लेकिन कल्पना शक्ति का अगर अभाव, तो ये रहेगा इसका। अगर अध्यापक में कल्पना शक्ति की वो आगे के बारे में सोच कर नहीं, कोई कल्पना ना कर सके, उसका अगर उसमें अभाव है तो वो उसके पढ़ाने में एक बाधक तत्व शामिल हो। देखो छोटी सी बात, बस ये अभाव शब्द ही देखना था, ऐसे ही उलझाएगा हल्के फुल्के शब्दों के जाल में। तो साइको पढ़ना, बस ये सोच लेना कि सारी बातें हमारे। अब यहां तुम अध्यापक बन जाओ, अब तुम अगर यहां इस क्वेश्चन में अध्यापक बोला मैं हूं, तो बोले हाँ भाई मेरा सामाजिक प्रवेश अगर गांव वालों के साथ अच्छा होगा, समाज के बारे में जानू, हाँ ठीक है, ये तो कोई बाधा ही नहीं होगी उल्ट, बल्कि ये तो बहुत अच्छा होएगा, पढ़ाने के तरीके में और भी मदद मिलेगी। फिर सांस्कृतिक ज्ञान, हाँ भाई होना चाहिए। फिर उच्च मानसिक क्षमता, हाँ वो तो बहुत अच्छी बात है। फिर कल्पना शक्ति का अभाव, यार कल्पना मेरे में कुछ सोचने की क्षमता नहीं होएगी भी मैं कैसे बच्चों को कराऊं, क्या कराऊं, या इस बच्चे का कैसे विकास कराऊं, इसमें ये बाधक तत्व आ रहा है, ये इस कारण से नहीं पढ़ रहा है, तो उसको कैसे मैं समझाऊं। तो ये आपका उत्तर रहेगा इसका नंबर चार। समझे बात को या नहीं समझ आ रही है बालको? ये आपका ही विकास हो रहा है, बच्चों का ही। आगे बढ़ेंगे इसी में। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? क्या निरंतरता, व्यक्तिगत भिन्नता, विशिष्ट से सामान्य की ओर, एकीकरण। सोचो भाई। हाँ भाई गुरुजी जी, विकास तो निरंतर चलता रहता है, गर्भावस्था से लेकर मृत्यु तक चलता है गुरुजी। ये बात आपने बताई थी, हाँ भी बताई थी, तो सही बताई थी, निरंतर चलेगा। हमें पूछ रहा है सिद्धांत कौन सा नहीं है, तो नहीं है तो वो ही देखना है। व्यक्तिगत भिन्नता, हाँ जी, हर एक व्यक्ति के विकास में भिन्नता होती है, किसी को बोलने की अक्ल ही नहीं होती, किसी को होती है, कोई बहुत अच्छा होता है, कोई नहीं होता है, हर एक की बुद्धि अलग अलग होती है, होती है जी। फिर विशिष्ट से सामान्य की ओर, ना भी ना बालको, उत्तर रहेगा इसका यही कि क्या है, विशिष्ट से सामान्य की ओर नहीं होता, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। पहले भी हमने इस बारे में चर्चा कर ली थी कि विकास किस तरफ होगा, सामान्य से विशिष्ट की ओर होगा, ना कि विशिष्ट से सामान्य की ओर। एकीकरण, हाँ जी एकीकरण है इसमें, समझ गए। तो विकास का सिद्धांत नहीं है, सामान्य से विशिष्ट है, ना कि विशिष्ट से सामान्य की ओर। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखेंगे कि बच्चों की शारीरिक वृद्धि की दर अधिक होती है। शारीरिक वृद्धि की दर अधिक होती है कब? पूर्व बचपन में उत्तर बचपन की बजाय, पूर्व बचपन में या उत्तर बचपन की बजाय। अब इसमें ये देखो भाई, ये नई चीज आ गई। गुरुजी जी उत्तर बचपन और पूर्व बचपन तो पढ़े हुए कोनी जी, कहीं कौन सी बुक में नहीं आया था जी, तो इसमें आ गया ना, समझा देंगे। पहले देखो कि बच्चों की शारीरिक वृद्धि की दर अधिक कब होती है? पूर्व बचपन में उत्तर बचपन की बजाय, उत्तर बचपन में किशोरावस्था की बजाय, किशोरावस्था में पूर्ण बचपन की बजाय, प्रौढ़ अवस्था में किशोरावस्था की बजाय। सोचो भाई, लगाओ दिमाग, लगाओ लगाओ लगाओ।
लगा? मिला कोई? कोई मिला क्या उत्तर भी बालको? नहीं मिला तो ढूंढ लेते हैं अभी, तो ढूंढ लेते हैं कि पूर्व बचपन को हम क्या पढ़ते आ रहे हैं, पूर्व बाल्य काल। देखो, अरे बाल्यकाल ही बचपन होगा या प्रौढ़ होने के बाद बचपन, तो ऐसे शब्दों में उलझाएगा, इस बात का ध्यान रखना। अब तुम अपने पे सोच लो भाई, तुम्हारा विकास कौन सी उम्र में सबसे ज्यादा हुआ था, कौन सी उम्र में सबसे ज्यादा हुआ था? खुद अपने बारे में सोच लो कि पूर्व बाल्यकाल की अवस्था कौन सी थी, पूर्व बाल्यकाल की अवस्था कौन सी थी? तीन से बारह वर्ष तक पूर्व बाल्यकाल और उत्तर बाल्यकाल, पूर्व बाल्यकाल और उत्तर बाल्यकाल की अवस्था कौन सी रही थी? कौन सी रही थी भाई? यही तीन से बारह। ठीक है, ठीक है, समझ गए। और इसके बाद किशोर अवस्था आ जाती है, इसके बाद क्या आ जाएगी? किशोर अवस्था आ जाएगी। अब ये बताओ कि तुम्हारा विकास कब ज्यादा हुआ था, किशोरावस्था में हुआ था या बाल्यकाल में हुआ था? बोलो तो गुरुजी जी बताओ कि पूर्व बचपन से, पूर्व बचपन कौन सा हो गया? पूर्व बाल्यकाल जो क्या था? पूर्व बाल्यकाल तीन से लेके छह की उम्र में, तीन से लेके छह की उम्र में, और उत्तर बाल्यावस्था छह से बारह, किशोर अवस्था बारह से अठारह तक या जिससे भी आगे तक। ठीक है, तो पूर्व बाल्य से उत्तर बाल्य के बीच में ही ज्यादा हुआ था क्या? अरे भाई तीन से बारह की उम्र में ही सारे परिवर्तन हुए थे ना शरीर में, और स्पीड से बढ़ गए थे, बढ़ गए थे ना। दूसरी तीसरी क्लास के बाद हर साल पैंटें ऊंची हो जाती थी, हर साल जूते नए लाने पड़ते थे। हाँ गुरुजी वो तो सोचो ही को नहीं हो, तो वही पूछ रहे हैं यहाँ, वही बात पूछ रहे हैं कि जब दसवीं में पहुंच गए थे ये पंद्रह सोलह बारह साल के बाद नौवीं दसवीं में, तब तो गुरुजी दो दो तीन तीन साल एक एक पैंट चल गई। नौवीं में सिलवाई थी ना वो, नौवीं दसवीं बारहवीं चार साल चल गई थी, लेकिन पहले तो हर साल। तो कौन सा होएगा कि पूर्व पूर्व बचपन की जगह क्या कर लो, वही बाल्यकाल, और उत्तर बाल्यकाल की बजाय कि बच्चों की शारीरिक वृद्धि की दर अधिक होती है किसमें? पूर्व बचपन में उत्तर बचपन की बजाय।
पूर्व में पहले होती है कि जब वो तीन से छह वाली उम्र होती है ना, उसमें छोटा सा बच्चा ऐसा बलूकड़ा सा फटाफट बढ़ता ही जाता है, फटाफट बढ़ता ही जाता है। तो पूर्व बचपन में ज्यादा होती है उत्तर बचपन की बजाय, समझे? अगले ऑप्शनों में और समझ जाओगे। उत्तर बचपन से किशोरावस्था तक अपनी उत्तर बचपन और किशोरावस्था में एक जैसी रहती है, ज्यादा वृद्धि नहीं होती। किशोर अवस्था से अब उल्टी तो चलेगी नहीं, किशोर अवस्था से उल्टे चलेंगे क्या भाई? सत्रह साल के हो गए जी, अब हमारी वृद्धि उल्टी जोड़ो, ग्यारह साल की जोड़ो, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। फिर प्रौढ़ अवस्था, प्रौढ़ अवस्था में पहुंच गए, अब जी उल्टी हो रही है, हाँ गुरुजी, तो ये भी नहीं हुआ। तो इसका ऑप्शन रहेगा नंबर एक कि पूर्व बचपन में उत्तर बचपन की बजाय कि तीन से जो छह की उम्र है उसमें हमारी वृद्धि अधिक होती है, दर अधिक रहती है बढ़ने की। ठीक है, अगला आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, उसके बाद फिर करेंगे बाद में कि बाल विकास कब होता है। शुरू से लगा पड़ा हूं मैं, क्लास शुरू होते ही ये बात बताए हुए कि प्रक्रिया पर बल, वातावरण और अनुभव की भूमिका पर गर्भ अवस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन होता है, उपयुक्त सभी। बोलो भी बालकों कि बाल विकास में क्या है, प्रक्रिया पर बल देता है या वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल देता है, या गर्भ अवस्था से लेकर किशोर अवस्था तक अध्ययन होता है, या सभी। बाल विकास, बाल विकास कहां तक? ये नंबर तीन कि बाल विकास में कि बच्चे का जब वो गर्भ अवस्था में हो जाता है उसी से उसकी शुरुआत हो जाती है, कब तक? किशोरावस्था तक। किशोरावस्था तक बच्चे का विकास होने लग जाता है। ये चीजें ही होती है। ठीक है, तो बाल विकास गर्भावस्था, जैसे ही बच्चे का गर्भ में जन्म होना शुरू हो गया उसी से लेकर किशोर अवस्था तक चलता है। आज हमने पंद्रह के लगभग बाल विकास से संबंधित क्वेश्चन किए हैं, प्रश्न उत्तर किए हैं। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ आ गए हैं। जय हिंद, जय भारत।